जय गुरुदेव। और दोस्तों, मेरे चैनल Sidh Shabar Mantra में आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। और देखिए, कल चंद्र ग्रहण है जो कि दिन में ही लगेगा। वैसे उसकी छाया यहाँ पर रहेगी, पर पूजा पाठ और जप तप के लिए महत्व है ग्रहण में। तो उसके लिए कुछ व्यूअर्स ने मेरे पास कमेंट किए थे कि apsara sadhana के विषय में बताएं कि ग्रहण में किस प्रकार से हमें करनी चाहिए। तो उसी साधना के बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूं कि ग्रहण में किस प्रकार से किया जाएगा। तो थोड़ा सा मैं इस पर प्रकाश डाल रहा हूं और वीडियो को पूरी देखें, स्किप ना करें बिल्कुल भी। देखिए, जब भी चंद्र ग्रहण स्टार्ट हो, जब से लेकर के और जब तक खत्म हो तब तक आपको साधना करनी है। अब कैसे करनी है मैं आपको बता देता हूँ। वीडियो छोटी ही बनाऊंगा, ज़्यादा बड़ी नहीं बनाऊंगा और मैन मैन पॉइंट से मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। जिसकी ज़रूरत है वही बताऊंगा बस। तो देखिए, सबसे पहले आप क्या करेंगे, ग्रहण पड़ने से पहले स्नान आदि कर लें, ठीक है। और एकांत कमरे में गंगाजल छिड़क करके पूरी तरीके से उसको शुद्ध कर लें। अब ग्रहण पड़ना जैसे ही स्टार्ट हो, एक चौकी लगा लें और उस पर एक, जो कि पहले से ही होगा आपके पास तो खैर, लाल रंग का या पीले रंग का कपड़ा चौकी पर बिछा करके यंत्र को स्थापित कर लें। और आपको कुछ भी नहीं करना है, केवल एक दीपक लगाना है और एक गुलाब का पुष्प आपको यंत्र पर चढ़ाना है, ठीक है। अब जिनके पास में ताम्रपत्र यंत्र है वो चौकी पर लगा करके ताम्रपत्र यंत्र के ऊपर आपको एक पुष्प चढ़ाना है। और जिनके पास गले में डालने वाला यंत्र है जो ताबीज़ के आकार का है, अब किसी भी अप्सरा का हो, चाहे आप उर्वशी की करें, चाहे नाभिदर्शना की करें, चाहे शशि दिव्या की करें या मेनका की करें, जो भी मतलब आपके पास यंत्र है जिसकी भी साधना आप पहले कर रहे हैं या शुरू करने वाले हैं, मतलब कि सामग्री आपके पास है। देखिए, सामग्री का विशेष महत्व होता है, चाहे चंद्रग्रहण हो या फिर नॉर्मल आप साधना कर रहे हो, तो आपको एक पुष्प चढ़ाना है। और जो अप्सरा माला है, केवल अप्सरा माला से आपको जाप करना है। अब जाप करने से पहले आपको करना क्या है, अपने गुरुजी का पूजन करना है थोड़ा सा, और गुरुजी का पूजन करने के बाद एक माला गुरु मंत्र का आप जाप करेंगे और एक माला भैरव मंत्र का आप जाप करेंगे, ठीक है। भैरव मंत्र कोई सा भी ले सकते हैं। अब जिनके गुरु हैं और जिन्होंने गुरु दीक्षा ली है, गुरु मंत्र है जिनके पास, वो तो अपने उसी गुरु के दिए हुए गुरु मंत्र का जाप करेंगे, ठीक है। और जिनके गुरु नहीं हैं, जो शिव को गुरु मान करके चल रहे हैं या भगवान विष्णु को गुरु मान करके चल रहे हैं, वो शिव के मंत्र का ही जाप करें या विष्णु के मंत्र का जाप करें गुरु के रूप में, ठीक है। और उनसे प्रार्थना करें कि गुरुदेव मुझे ना apsara sadhna में जिस अप्सरा की भी साधना करें उसका नाम लें, apsara sadhna में संपूर्ण सफलता प्रदान करने की कृपा करें। और उसके बाद भैरव जी से निवेदन करें कि साधना में किसी प्रकार का कोई विघ्न ना आए, उसके लिए मैं आपसे प्रार्थना करता हूं, अतः आप मेरी सहायता करें। और उसके बाद में भैरव जी के एक माला का आप जाप कर लें, ठीक है। वो किसी भी माला से कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। रुद्राक्ष की माला हो वो भी चलेगी, काले हकीक की माला हो वो भी चलेगी, अगर नहीं भी है तो तब भी ऐसे ही पाँच मिनट जाप कर लें, ठीक है। और फिर उसके बाद जो अप्सरा माला है, अप्सरा माला से लगातार तब तक जाप करना है जब तक चंद्र ग्रहण खत्म नहीं हो जाता, ठीक है। अब उसमें आपको माला की काउंटिंग करनी ही नहीं है कि भाई कितनी माला का हमने जाप कर लिया, आप करते रहें बस, ठीक है। और ये आप मान के चलिए कि किसी भी ग्रहण में जब हम किसी मंत्र का जाप करते हैं, अगर सौ माला का जाप हम करते हैं, जो फल हमें उससे मिलता है वही केवल एक माला के जाप करने से हमें वो फल मिल जाता है ग्रहण में। तो आप को इससे बहुत बड़ा लाभ होने वाला है। लगातार जितनी भी माला का आप जाप कर सकते हैं वो करें और संपूर्ण एकाग्रता के साथ करें। जितनी एकाग्रता आपकी ज़्यादा होगी उतनी ही प्रबल संभावना होती है आपको अनुभव होने की और प्रत्यक्षीकरण होने की। देखिए, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको अगर आप साधना, आप जैसे मान लिया ये दिन के समय लग रहा है, वैसे तो चंद्र ग्रहण रात में ही होता है, पर लेकिन ये इंडिया में उस वक्त दिन रहेगा। तो जब आप जाप करेंगे तो ये कोई ज़रूरी नहीं होता कि आपको तभी मतलब वो प्रत्यक्षीकरण होगा। ऐसा भी हो सकता है कि जब रात हो जाए आप सोएं, तो अगर आप सो रहे हैं तो आपको उस वक्त भी प्रत्यक्षीकरण हो सकता है। उस वक्त भी देवी आ सकती है और आपके साथ वचनबद्ध हो सकती है। तो ये कोई ज़रूरी नहीं होता, लेकिन दिन में तो खैर नहीं होगा प्रत्यक्षीकरण। और देखिए ये देवी के ऊपर डिपेंड है, हो भी सकता है, ये भी कोई ज़रूरी नहीं है, क्योंकि उसकी इच्छा को कोई नहीं जानता है कि वो कब क्या करेगी। तो इसलिए आपको सिर्फ अपना कर्म करना है और लगातार आप जाप करते रहें। जितनी ज़्यादा एकाग्रता होगी, जितना ज़्यादा आपका भाव होगा, उतनी ही जल्दी आपको सफलता मिलेगी। इसमें ऐसा कुछ नहीं है, मंत्र, जाप और भाव और सामग्री, ये तीन चीज़ महत्व रखते हैं। जितना आपका भाव होगा उतनी ही ज़्यादा आपकी संभावना होगी कि आपको प्रत्यक्षीकरण हो और आपको सिद्धि हो। अगर प्रत्यक्षीकरण नहीं भी होता है तो अप्रत्यक्ष सिद्धि तो आपको मिल ही जाएगी, ये तो हंड्रेड परसेंट सत्य है, ठीक है। तो ये मैंने ग्रहण के अनुसार एक छोटा सा विधान, इसमें कोई ज़्यादा बड़ा विधान नहीं है। और जब ग्रहण खत्म होने वाला हो तो एक माला लास्ट में गुरु मंत्र का जरूर जाप करें और गुरु जी से आशीर्वाद लें, ठीक है। तो यही साधना आपको केवल ग्रहण के समय करनी है। और मैं समझता हूं कि ये वीडियो जो मैंने बनाई है, ये वीडियो पसंद आई होगी। और अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे साथ बोलिए वीर बजरंगबली हनुमान जी महाराज की जय। बोलिए मेरे परमहंस गुरुदेव की जय।